आज सुप्रीम कोर्ट ने एक और एतिहासिक फैसले में आधार कार्ड किसी भी चीज के लिए नहीं मांग सकती, कोई बैंक नहीं मांग सकता आज सुप्रीम कोर्ट ने एक और एतिहासिक फैसले में आधार कार्ड किसी भी चीज के लिए नहीं मांग सकती कोई बैंक नहीं मांग सकता, कोई मोबाइल कंपनी नहीं मांग सकती, कोई एरलाइन नहीं मांग सकती, कोई स्कूल नहीं मांग सकता आधार कार्ड सिर्फ सरकारी स्कीम जिसमें की कोई सबसेडी दी जाती है उसी में मांगा जा सकता है और उसमें भी किसी भी व्यक्ति का अगर biometric identification fail करता है तो सिर्फ उस आधार पर उसको उसका जो entitlement है उसकी में वो deny नहीं किया जा सकता ये एक बहुत इतियासिक judgment है जिसमें कि आम आदमी को बहुत relief मिलेगा पहला relief तो ये कि इतने सारे ये private लोग आधार को insist कर रहे थे कि आप आधार कार्ट दीजे नहीं तो हम आपका bank account नहीं खोलेंगे आपका हम admission नहीं करेंगे आपको mobile SIM card नहीं देंगे आपको हम travel नहीं करने देंगे इस सब को Supreme Court ने साफ साफ कह दिया है कि कोई ऐसा नहीं मांग सकता और ऐसा मांगना विलकुल गेर संवेधानिक होगा और आधार की concept को आधार के legislation को judicial scrutiny के बाद स्विकार किया गया है इसका हम स्वागत करते हैं It's a great step forward for the use of technology in governance. It's already being used in several areas, several state governments have used it and I'm sure it will continue to be of a great benefit to the society. subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel यूट्यूब पर लाइक का बटन जरूर दबाईए और वीडियो को सबके साथ शेर करना मत भूलिए आप हमारे चानल को सबस्क्राइब करके नोटिफिकेशन की बेल दबाना मत भूलिए